Okay. Okay.
Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope so आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइज फिर लौटते हैं एक पुराने रूटीन की तरफ और आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ अपना इवनिंग व्लॉग। तो जो है टाइमिंग हो चुका है इवनिंग के 4:30 और चलिए let get started. ये मैंने जो है बैटर रेडी कर लिया है। मैं बनाने जा रही हूँ बेसन का चिल्ला। और तो गाइज ये देखिए पैन मैंने रख दिया है और पैन मेरा जो है गर्म हो गया है। तो नेक्स्ट मैं जो है हल्का सा ऑयल डालूंगी, बिल्कुल हल्का सा, जिससे क्या होगा कि आपके जो चीले जो हैं वो जो है पैन पर चिपकेंगे नहीं। बिल्कुल लाइट वेट में जो आप इसको जो है हल्का सा रब करेंगे। देखिए गाइस, मैंने जो है बेस को जो है अच्छे से जो है ब्लेंड कर लिया है। और ये देखिए गाइस, अब मैं जो है हल्के हाथों से जो है मेश को जो है ऐसे डाल दूंगी और जो है आप इसको जो बिल्कुल हल्के हाथों से जो है राउंड राउंड सर्कल में जो है ऐसे करेंगे, जिससे क्या होगा इसकी जो एक अच्छी सी जो है शेप आ जाएगी। और ये देखिए आप अपनी क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, छोटा बड़ा। ये देखिए गाइस, ये जो है मैंने जो है हल्का सा ऑयल इसमें डाल लिया है और मैं जो है 2 to 3 minute जो है वेट करूंगी। देखिए गाइस, अब जो है हम इसको जो है पलट देंगे। ये देखिए नाइस कलर, ब्राउन ब्राउन आपका जो है ये क्रिस्पी हो गया है। Then हम इसको भी जो है नीचे से जो है 2 to 3 minutes जो है अच्छे से जो है सेक लेंगे। और हल्का सा बिल्कुल लाइट वेट में, ज़्यादा ऑयली नहीं, बिल्कुल हल्का सा जो आप इसको जो है नीचे से ऑयल करेंगे। ये देखिए गाइस, अभी मैं जो है इसको जो है पलट दूंगी और आप देख सकते हैं और लग रहा है ना yummy yummy. अगर आप चाहते हैं कि मैं आपसे रेसिपी शेयर करूं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। अगर आप जानना चाहते हैं ये चिल्ला जो है मैंने किस तरीके से बनाया है और इसको जो है 2 to 3 minutes जो है अच्छे से मीडियम फ्लेम पे जो है पकने देंगे। और चिल्ला जो है मेरा रेडी हो गया है। अब हम जो है इसे जो है अच्छे से फोल्ड कर देंगे। देखिए गाइस, अच्छे से जो इसको दोनों तरफ से भी जो हम सेक लेंगे। ये जो मेरा रेडी हो गया है चिल्ला, अब ये जाएगा प्लेट के अंदर। आप देख सकते हैं ना yummy yummy. और जो है ऐसे ही करके मैं जो है सारे चिल्ले रेडी कर लूंगी। ये देखिए गाइस, इस तरह जो है मैंने जो है सेकंड चिल्ला भी रेडी कर लिया है। और ये चिल्ला जो है थोड़ा सा बड़ा बना है, तो मैं आपको दिखाऊंगी इसके स्लाइसेस करके। तो वैसे देखिए चिल्ले बाइट्स जो हैं रेडी हो गई हैं और मैंने इनको जो है कट आउट कर लिया है। और इधर बन रही है मेरे लिए चाय और चाय मेरी हो गई है रेडी।
तो ये हो गया है मेरा इवनिंग स्नैक्स रेडी। देखिए तो गाइज ये देखिए, ये चल रही है हमारी इवनिंग वॉक। टाइमिंग हो चुका है 7 o'clock और पूजा मैं कराई हूँ और अभी आई हूँ मैं इवनिंग वॉक के लिए। आप देख सकते हैं ये है मेरी फ्रेंड्स जो मेरे साथ घूम रही हैं। ये देखिए, हेलो बोलो सारे। ये देखिए गाइज, ये है, आप देख सकते हैं इवनिंग सीन पार्क का। आज क्राउड थोड़ा कम है विंटर की वजह से, क्योंकि विंटर हो गई है स्टार्ट। ये देखिए। तो गाइस मैं जो है पार्क से आ गई हूँ वॉक करके और अभी करते हैं dinner की तैयारी। Let's start. मैं बनाने जा रही हूँ दाल। आप देख सकते हैं ये मैंने जो है काली पीली दाल बनाई है, <clears throat> बनाऊंगी मैं। इसमें जो है मैंने नमक और हल्दी मैंने जो है डाल दिया है और अब जो है मैं इसको जो है बॉईल होने के लिए रख दूंगी 15 to 20 minutes. तो गाइस यहाँ मैं जो है तड़के की तैयारी करूँगी। इसमें मैंने जो है गार्लिक, ऑनियन और ग्रीन चिली डाल ली है। अब मैं इसे करूँगी चॉप। तो देख सकते हैं जब तक मेरी दाल तो गाइस जब तक दाल उबल रही है तब तक जो है मैं अपने बर्तन साफ कर लेती हूँ। और ये देख सकते हैं मेरे बर्तन हो गए हैं फिनिश और दाल भी जो है बॉईल हो चुकी है। और अब मैं करती हूँ तड़के की तैयारियाँ। तो गाइस यहाँ हो रही है तड़के की तैयारी। मैंने कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल, गैस कर ली है ऑन। सबसे पहले जो है ऑयल को गर्म होने देते हैं। ऑयल गर्म हो चुका है, मैं इसमें डालूंगी क्यूमिन सीड्स, हींग, तो गाइस इसमें मैंने जो है ऑनियन डाल दिए हैं और अब मैं इसमें डालूंगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट और मैं इसको अच्छे से जो है पका लूंगी 2 to 3 minutes. Guys onion मेरा ब्राउन हो गया है और मैं इसमें डालूंगी, देख सकते हैं, टमाटो प्यूरी। और इसको जो है टमाटर को अच्छे से जो है पकने देंगे। Then फिर मैं इसमें जो है मसाला डालूंगी। टमाटर मेरा जो है अच्छे से पक गया है। अब मैं इसमें डालूंगी मसाला। हल्दी मैंने पहले ही डाल दी थी बॉइलिंग के टाइम में। अब मैं इसमें डालूंगी धनिया पाउडर, 3 स्पून धनिया पाउडर, लाल मिर्च half teaspoon red chilli powder, क्योंकि मैंने ग्रीन चिली इसमें जो है डाल दी है। और अब मैं जो है इन सबको जो है अच्छे से मिक्स करूंगी और जो है 2 से 3 मिनट तक अच्छे से इसको पकाऊंगी। तो ये जो है तड़का हो गया है तैयार। और अब मैं इसमें डालूंगी दाल। मैं तड़के को जो है दाल में शिफ्ट करूंगी और अच्छे से जो इसको मिक्स कर लूंगी। आप अपने अकॉर्डिंग जो है गाढ़ी या पतली ले सकते हैं। अगर आपको गाढ़ी लगे तो दाल में आप और भी पानी डाल सकते हैं। देखिए गाइस, ये मैंने जो है इसमें तड़के को मिला दिया है दाल में। और अब जो है 5 से 7 मिनट तक इसमें जो है एक अच्छा सा बॉईल आने देंगे। Then मैं उसको जो है सिम पर कर दूंगी। अब ये जो है फुल पर है। अच्छा बॉईल आने के बाद जो है फिर मैं इसको सिम पर कर दूंगी 2 to 3 minutes. Then हमारी दाल जो है रेडी हो जाएगी। ये देखिए दाल में जो है एक अच्छा सा बॉईल आ चुका है, आप देख सकते हैं। और अब मैं जो है इसको सिम पर कर दूंगी। 3 से 4 मिनट तक अच्छे से पक जाएगी। मसाले भी जो है इसमें ऑब्जर्व हो जाएंगे। तब तक मैं जो है आटा रेडी करती हूँ। मैंने आटा ले लिया है चपाती के लिए और अब मैं जो है आटा गूंद देती हूँ। तब तक जो है हमारी दाल भी रेडी हो जाएगी। और हल्का पानी डालते हुए आप अच्छे से आटा गूंद देंगे। और ये देखिए गाइस, आटा जो है मेरा रेडी हो गया है। और आटे को जो है मैं गूंदने के बाद 2 से 3 मिनट तक रख दूंगी ताकि आटा जो है थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद चपाती जो है बहुत अच्छी आएंगी। दाल हो गई है रेडी और इधर मैं कर रही हूँ चपाती की तैयारियाँ। और पैन हो गया है मेरा गरम। गाइस चपाती यहाँ पर हो रही है रेडी।
ये जाएगा चपाती पर घी, देख सकते हैं ये चपाती पर जाएगा घी। बाउल में जाएगी दाल, 1 टीस्पून डालूंगी मैं घी दाल में। और ये जाएगा इसमें सैलेड। देख सकते हैं गाइस मेरी dinner की थाली जो है रेडी हो गई है। कर्ड हम यूज़ नहीं करेंगे because जो है वेदर बिल्कुल चेंज हो चुका है, तभी हम करेंगे dinner. तो गाइस ये देखिए dinner हो गया है हमारा कंप्लीट। और अब मैं आई हूँ, कपड़े सूख रहे हैं और अब मैं जो है कपड़े उतार लेती हूँ। तो गाइस ये देखिए दूध यहाँ पर जो है गर्म हो रहा है और dinner वगैरह हमारा सब फिनिश हो चुका है। तो ये मेरा जो है थोड़ा सा काम बाकी है अभी। गाइस ये मेरी गुड्डू, गुड्डू गुड्डू हाय बोलो, हाय बोलो फ्रेंड्स को, हाय बोलो, हाय। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरी बेटी जो है मस्ती कर रही है, ये देखिए। तो गाइज हमारा जो है आज का जो रूटीन है वो फिनिश हो चुका है, dinner हो गया है, दूध भी गर्म हो गया। गाइज ये मेरी गुड़िया की मस्ती चल रही है। गुड्डू गुड्डू हेलो बोलो। तो गाइज अब देख सकते हैं अब मैं हो गई हूँ फ्री और मेरी गुड़िया कर रही है मस्ती। तो आज का ये जो है मेरा इवनिंग का जो व्लॉग है, इवनिंग रूटीन जो है वो मैंने आपको दिखाया। जो मेरे चैनल पर जो है नए हैं वो जो है सब्सक्राइब करना ना भूले, और आपका एक लाइक, एक शेयर और एक कमेंट जो है मुझे मोटिवेशन देगा आगे बढ़ने के लिए और आपके लिए जो है कुछ नया लेके आने के लिए, नई वीडियो लेके आने के लिए एक नया एफर्ट्स के साथ। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं कि मैं कंटिन्यू आपके सामने कुछ नया लेकर आऊं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं जल्दी ही एक नए व्लॉग के साथ, एक नए एफर्ट्स के साथ। Thank you so much and good night.